नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग घटना चक्र का जो हमारा सीरीज चल रहा है उसका हम लोग आज लेसन टू कर कवर करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने संसद को पढ़ा था, उम्मीद है आपने उसे अच्छे से तैयार कर लिया होगा। सारे प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और आप अभी से अगर हल्का हल्का करते चलते हैं तो बाद में एग्जाम के समय में आपके ऊपर कोई खास प्रेशर नहीं रहेगा, तो सिर्फ आपको रिवीजन ही करना पड़ेगा। अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेसन। हमारा आज का टॉपिक है संवैधानिक विकास। ठीक है, संविधान का विकास किस किस प्रकार से हुआ, उसके पीछे जो एक्ट्स थे, जो उसी उन्हीं सब का जो है झलक जो है, या उन सब चीज़ों से सीखते सीखते जो है किस प्रकार से नियम कानून का जो संग्रह हुआ, उसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखिए, हमारा पहला प्रश्न है, किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी? ठीक है, पूछ रहा है कि कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय स्थापित हुआ था किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत? तो ध्यान रखिए, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? ऐसा कौन सा अधिनियम था जिससे कि भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो ये अधिनियम था चार्टर एक्ट 1833। ठीक है, ध्यान रखें आप, इस टाइप का क्वेश्चन जो है अक्सर हम लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए आप सारे प्रश्नों को अच्छे से तैयार करें। चार्टर एक्ट 1833 के तहत जो है इसमें क्या प्रावधान किया गया? तो प्रशासन में हम लोगों को कुछ हिस्सेदारी दी गई, जैसे कि बजट पर जो है बहस करने मिला लेकिन मतदान करने नहीं मिला। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अगला प्रश्न कहता है, किस अधिनियम के तहत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? तो यह ध्यान दीजिए आप, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह के तहत जो है बजट करने की जो है शक्ति प्राप्त हुई। ठीक है, लेकिन उस समय हम लोग मतदान नहीं कर सकते थे, ये आप ध्यान रखिए। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह के तहत जो है भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की अनुमति मिली थी। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, काफी इंपॉर्टेंट है। किस अधिनियम के तहत भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई? इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था, कलकत्ता में जो है कोर्ट, तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। यहाँ क्या कह रहा है कि भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के तहत की गई? तो ध्यान रखिए भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है भारत का संघीय न्यायालय किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो ध्यान रखिए भारत का संघीय न्यायालय, हमारा संघीय न्यायालय 1935 में, 1935 में स्टेब्लिश हो चुका। अगला है केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना जो हुई थी किस अधिनियम के तहत? तो ध्यान रखिए केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना हुई भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। ठीक है, अगला है बर्मा जो है भारत से कब अलग हुआ? तो ध्यान रखिए बर्मा जो है उन्नीस सौ सैंतीस में भारत से अलग हो गया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, किस अधिनियम के तहत भारत में संघीय शासन की व्यवस्था की गई? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत भारत में संघीय शासन की व्यवस्था की गई, ध्यान रखिए आप। अगला है राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त होती है। तो ध्यान रखें राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति प्राप्त होती है यह भी भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत जो है संवैधानिक निरंकुशता का जो सिद्धांत प्रस्तुत किया गया। अगला है भारतीय विधायिका पहली बार द्विसदनीय विधायिका कब बनाई गई? तो ध्यान रखिए भारतीय विधायिका पहली बार द्विसदनीय विधायिका बनी थी भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्र एवं राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया था। तो ध्यान रखें भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। अक्सर जो है प्रश्न है उसका उत्तर यह है भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। इसका मतलब ये नहीं कि आप इसी को लगाएं, कहने का मतलब यह है कि हमारे संविधान पर सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट पड़ता है ये भारत सरकार अधिनियम 1935 का है। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न जो हैं घटनाचक्र में दिए हुए थे। बाकी कई कई सारे प्रश्न दिए हुए हैं लेकिन सारे रिपीटेड ही हैं, तो रिपीटेड को छोड़ के जो है ये सारे प्रश्न दिए गए हैं। आप इसे अच्छे से तैयार करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।